वेलकम बैक बच्चों। आपको पता तो चल गया होगा कि एएसओ एंट्रेंस की आपकी लास्ट डेट 10 तारीख थी, लेकिन उसे बढ़ा करके 17 जनवरी कर दिया गया है, सेवनटीन्थ ऑफ जनवरी, यानी कि जिन बच्चों ने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है वो भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। और जिन्होंने फॉर्म भर दिया है उनके लिए भी अच्छी खबर रहेगी, क्योंकि अगर आपकी फॉर्म भरने की डेट एक्सटेंड होगी तो एंट्रेंस की डेट भी थोड़ा सा एक्सटेंड हो जाएगी, यानी कि आपको तैयारी करने के लिए एक्स्ट्रा टाइम मिल जाएगा। तो उम्मीद है आपने अपनी तैयारी शुरू कर दी होगी और अच्छी तरह से आप अपनी एनसीईआरटी की बुक्स पढ़ रहे होंगे, मैथ्स की, साइंस की। तो मैंने आपको जैसा कि पहले ही बताया था कि आपका एक एप्टीट्यूड टेस्ट होगा, सिलेबस मैंने आपको शेयर किया हुआ है, उसी के हिसाब से आपने तैयारी करनी है। साथ में एक बात हमेशा ध्यान रखनी है कि पेपर में आपके नेगेटिव मार्किंग होगी। हालाँकि अभी जो नोटिफिकेशन आया है उसमें यह नहीं बताया गया है कि नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी। आपका सिलेबस चेंज हुआ है, पैटर्न चेंज हुआ है, फिलहाल ये नहीं बताया गया है कि उसमें नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी। ये बात आपके एडमिट कार्ड पर लिखी हुई आएगी कि नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी। तो उसी तरह से हम लोग अपनी स्ट्रेटजी तैयार करेंगे लास्ट मोमेंट पर कि हमें सभी के सभी क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं या फिर वही क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं जो हमें आते हैं। इसलिए आप लोग टच में बने रहें, लगातार देखते रहें ताकि आपको सारा का सारा अपडेट मिलता रहे। बेटे आज हम लोग कर रहे हैं rationalnumbers। आपकी एट्थ क्लास की मैथ्स की बुक में पहला चैप्टर है ये, आप लोगों ने किया हुआ होगा अच्छी तरह से, उम्मीद है, लेकिन आप फिर भी यहाँ पर रिवीजन कर लीजिए। साथ में पेपर पेन लेकर के बेटा साथ में ज़रूर बैठा कीजिए, क्योंकि जो चीज़ें आपकी रिकॉल करने वाली होती हैं उन्हें आप नोट किया कीजिए साथ के साथ। हमेशा जब भी आप देखने के लिए बैठें तो आपके हाथ में पेपर पेन ज़रूर होना चाहिए। तो हम लोग इसको स्टार्ट कर रहे हैं। <clears throat> अगर आपने अपने पास नोटबुक नहीं लिया तो थोड़ा सा पॉज करके आप लोग पेपर पेन ले लीजिए और उसके बाद स्टार्ट कीजिए बेटा, ठीक है। तो मैं स्टार्ट कर रही हूँ अपने वीडियो को। इसमें आपके मैंने रेशनल नंबर के MCQs लिए हैं। उम्मीद है कि आपने इस लेसन को अच्छी तरह से इस चैप्टर को पढ़ा हुआ होगा, rationalnumbers वाले को। इसमें आपकी क्लोजर प्रॉपर्टी, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी सबकी दी हुई है, इंटीजर्स की, होल नंबर्स, आपके prime numbers, rational numbers, irrational numbers, इन सबकी आपको बेटा नॉलेज होनी चाहिए कि ये क्या-क्या होते हैं। प्राइम नंबर्स किन्हें कहते हैं, होल नंबर्स किन्हें कहते हैं, नेचुरल नंबर्स किन्हें कहते हैं, इंटीजर्स किन्हें कहते हैं और इरेशनल नंबर किन्हें कहते हैं। ये सब आपको बेटा अच्छी तरह से पता होना चाहिए। नहीं पता है तो एक बार फिर से आप कहीं ना कहीं से देख लीजिए, जान लीजिए, उसके बाद ये MCQ कर लीजिए आराम से बेटे। पहला है माइनस एक्स ब्रैकेट में है, माइनस ब्रैकेट में minus x is same as, ये किसके बराबर होगा, किसके इक्विवेलेंट होगा। तो ऑप्शन ए है माइनस एक्स, ऑप्शन बी है एक्स, ऑप्शन सी है one oblique x and option D is minus one oblique x. तो माइनस माइनस आपका जब आप मल्टीप्लाई करते हैं, ब्रैकेट का मतलब है मल्टीप्लाई बेटे, जहाँ ब्रैकेट लग गया यानी कि बाहर वाले नंबर से इसको मल्टीप्लाई करना है, यानी कि हमें यहाँ बाहर माइनस है यानी कि माइनस वन है बाहर, वन अंडरस्टूड होता है जब बाहर सिर्फ माइनस का साइन लगा होता है तो वो माइनस वन होता है बेटे, ये अंडरस्टूड होता है, है ना। तो माइनस वन से जब आप माइनस एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई में क्या होता है कि माइनस और माइनस के साइन जो होते हैं वो प्लस बन जाते हैं। जब आप एडिशन करते हैं तो माइनस माइनस के जो साइन होते हैं, साइन माइनस का ही रहता है और बड़े में से छोटे को आप माइनस कर देते हैं। जब साइन प्लस माइनस के होते हैं तब क्या होता है कि मल्टीप्लिकेशन में आप साइन माइनस का लगाते हैं और एडिशन में आप बड़े में से छोटे को माइनस करते हैं और बड़े का साइन लगा देते हैं। लेकिन जब एक माइनस और एक प्लस होता है मल्टीप्लिकेशन में तो आपका माइनस का साइन लगता है, और जब दोनों माइनस हों और दोनों प्लस हों तो वहाँ पर हमारा प्लस का साइन लगता है। मल्टीप्लिकेशन में अगर दोनों माइनस हैं तो भी प्लस लगेगा और दोनों प्लस हैं तब तो प्लस आप लगाते ही हैं। सिर्फ जब एक माइनस और एक प्लस होगा तब हम माइनस का साइन लगाते हैं। तो बेटा यहाँ पर आप देखिए माइनस और माइनस दो साइन आ रहे हैं माइनस के, इसलिए ये प्लस हो जाएगा, यानी कि हमारा ये जो है ये माइनस ब्रैकेट में माइनस एक्स जो है ये एक्स के इक्विवेलेंट हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी हमारा यहाँ पर करेक्ट है। Next question, a number of the form P oblique Q is said to be a rational number if P oblique Q की फॉर्म में कोई नंबर है उसे रेशनल नंबर कहा जाता है अगर P and Q are integers, P और क्यू दोनों इंटीजर्स हैं, दोनों के दोनों इंटीजर्स हों, ये कंडीशन तो सेटिस्फाई हुई, लेकिन इसके अलावा भी कुछ चीज़ें चाहिए होती हैं। हम चारों ऑप्शन पहले पढ़ लेते हैं। P and Q are integers and P is not equal to zero, P यहाँ पर जीरो ना हो। दूसरा है P and Q are integers and Q is not equal to zero, और चौथा ऑप्शन है P and Q are integers and P and Q both are not equal to zero. बेटा अगर पी यहाँ पर हमारा जो है न्यूमरेटर जो है वो जीरो है तो भी अगर डिनोमिनेटर जीरो नहीं है तो हमारा रेशनल नंबर बन जाता है, है ना। यानी कि हमारा जो सी ऑप्शन है P and Q are integers and Q is not equal to zero, यानी कि डिनोमिनेटर जिसमें जीरो ना हो वो नंबर हमारा जो है रेशनल नंबर कहलाता है। तो ये हमारा ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा बेटे। Next question, addition is associative for, addition किसके लिए एसोसिएटिव है? नेचुरल नंबर्स के लिए, होल नंबर्स के लिए, रेशनल नंबर्स के लिए या ऑल ऑफ these. बेटा आपकी एट्थ क्लास की जो बुक है उसमें आपको क्लोजर प्रॉपर्टी और एसोसिएटिव प्रॉपर्टी बड़े अच्छी तरीके से समझाई गई हैं, उनको आप देखिए, उनमें से आपको पता चलेगा, उसी के हिसाब से यहाँ पर आप कर पाएंगे। तो देखिए मैंने आपके लिए टेबल उसमें जो दी हुई है वो ले ली है, क्लोजर प्रॉपर्टी की भी और एसोसिएटिव प्रॉपर्टी की भी। तो देखिए बेटा यहाँ पर क्लोजर प्रॉपर्टी जो थी उसमें मैंने आपको लिया है कि एसोसिएटिव जो होते हैं वो आपको पूछा गया है क्वेश्चन में कि नंबर जो है रेशनल नंबर्स, क्लोजर प्रॉपर्टी पूछी गई है आपसे, तो देखिए आपका क्लोजर प्रॉपर्टी यहाँ आ रही है, rational numbers are not closure under division आ जाएगा बेटा। डिवीजन जो होता है उसमें जो रेशनल नंबर्स होते हैं क्लोजर प्रॉपर्टी उसमें नहीं लगती है बेटे रेशनल नंबर्स के अंदर, ठीक है। Next question, the additive inverse of A upon B is. Additive inverse बोलते हैं कि जिसको जोड़ने से ये नंबर ज़ीरो हो जाए। तो फाइव में अगर आपने माइनस फाइव जोड़ा तो वो ज़ीरो हो जाएगा, यानी कि फाइव का एडिटिव इनवर्स माइनस फाइव हो गया। आपने सेवन में जोड़ा तो माइनस सेवन जोड़ोगे तो ज़ीरो हो जाएगा। ऐसे ही अगर आप ए अपॉन बी में माइनस ए अपॉन बी जोड़ोगे, ऐड करोगे तो ये आपका ज़ीरो हो जाएगा, यानी कि ए अपॉन बी का एडिटिव इनवर्स होगा माइनस अपॉन ए अपॉन बी, यानी कि हमारा डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। आप सभी के सभी इसको बेटा प्रैक्टिस कर सकते हैं, आप लिख करके देख सकते हैं। ए अपॉन बी में आप अगर माइनस बी अपॉन ए को ऐड करेंगे तो ये ज़ीरो नहीं होगा। ए अपॉन बी में आप बी अपॉन ए को ऐड करेंगे तो भी ये माइनस जो है आपका ज़ीरो नहीं होगा। ए अपॉन बी में ए अपॉन बी को जोड़ेंगे तो भी ये ज़ीरो नहीं होगा। जब आप ए अपॉन बी में माइनस ए अपॉन बी को जोड़ेंगे तब ये ज़ीरो हो जाएगा, यानी कि इसका एडिटिव इनवर्स जो है वो नेगेटिव ए अपॉन बी होगा। ठीक है बेटे, next question, the reciprocal of zero is. Zero का रेसिप्रोकल यानी कि जैसे हम वन का निकालेंगे तो वन ओब्लिक वन यानी कि वो वन ही हो जाएगा। माइनस वन का निकालेंगे तो ये माइनस वन का, अगर हमें ज़ीरो का रेसिप्रोकल निकालना है तो हम देखते हैं ज़ीरो का रेसिप्रोकल ज़ीरो ओब्लिक वन होगा, मतलब, मतलब वन ओब्लिक ज़ीरो होगा, है ना। अब वन ओब्लिक ज़ीरो यानी कि जिसका डिनोमिनेटर ज़ीरो हो गया, ज़ीरो से किसी चीज़ को आप डिवाइड करते जाइए करते जाइए इन्फिनिटी तक होता चला जाएगा, लेकिन उसका हम सॉल्यूशन नहीं निकाल सकते, उसको हम डिफाइन नहीं कर सकते, इसलिए ये हमारा नॉट डिफाइंड होगा, क्योंकि आप वन से डिवाइड करेंगे तो सेम नंबर आ जाएगा, लेकिन अगर आप जीरो से डिवाइड करेंगे किसी नंबर को तो ज़ीरो वन जा जीरो, जीरो टू जा जीरो, जीरो फाइव जा जीरो, जीरो टेन जा जीरो, आप कितना भी करते चले जाइए वो जीरो ही रहेगा। इसलिए जब जीरो से किसी नंबर को डिवाइड डिवाइड करेंगे तो इन्फिनिटी आएगा, इसलिए आप इसको जो रेसिप्रोकल ऑफ जीरो है वो डिफाइन नहीं किया जा सकता है। ऑप्शन सी करेक्ट है बेटा यहाँ पर। Next question, zero is not a natural number, a whole number, an integer और रेशनल नंबर। ज़ीरो क्या चीज़ नहीं है? नेचुरल नंबर नहीं है, होल नंबर नहीं है, इंटीजर नहीं है या रेशनल नंबर नहीं है। बेटा ज़ीरो जो है हमारा, इसको हम नेचुरल नंबर नहीं मानते हैं। होल नंबर्स में ज़ीरो को काउंट किया जाता है। नेचुरल नंबर्स में और होल नंबर्स में यही फ़र्क है कि सभी के सभी जो आपकी जो नंबर्स हैं वो सब नेचुरल नंबर्स कहलाते हैं और including zero they are all होल, ये सारे के सारे होल नंबर्स कहलाते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है कि ज़ीरो जो है वो एक नेचुरल नंबर नहीं है, यानी कि हमारा ऑप्शन ए करेक्ट होगा यहाँ पर। Next question, which of the following is the multiplicative identity for rational numbers? Multiplicative identity बोलते हैं बेटा जिस नंबर से किसी नंबर को मल्टीप्लाई किया जाए तो वो वन आ जाए। तो multiplicative identity for rational numbers, किसी रेशनल नंबर को मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी का मतलब है जिससे मल्टीप्लाई किया जाए वो नंबर सेम रहे, ठीक है। हाँ, तो यानी कि मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी जो होती है रेशनल नंबर्स के लिए क्या होती है, माइनस वन करेंगे तो माइनस का साइन आ जाएगा, जीरो से करेंगे तो वो पूरा का पूरा नंबर ही जीरो हो जाएगा, यानी कि वन होता है हमारे पास जिससे हम किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं तो वो सेम रहता है, इसलिए हमारा वन जो है वो मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी रहेगा। मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी बोलते हैं कि किसी नंबर को आप उस नंबर से मल्टीप्लाई करें तब भी सेम ही नंबर रहे वो बेटे, यानी कि हमारा ए ऑप्शन करेक्ट होगा। Next question, which of the following statement is true? इनमें से कौन सा एसोसिएट जो हमारा स्टेटमेंट है वो सही है? Natural numbers are associative for division, ये तो हमने पहले देखा था, गलत है ये तो हमने टेबल में देखा था। देखिए बेटा एसोसिएटिव प्रॉपर्टी के हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं, जो डिवीजन के लिए तो हमारे नेचुरल नंबर्स देखिए यहाँ पर नहीं है, नहीं है बिल्कुल भी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी नहीं आती है इसमें हमारी, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट हमारी statement whole numbers are associative for division, whole numbers division के लिए एसोसिएटिव नहीं है, है ना। Integers are associative for division, division के लिए इंटीजर्स भी एसोसिएटिव नहीं है। Rational numbers are not associative for division. देखिए यहाँ पर हमारा जो चौथा स्टेटमेंट है कि rational numbers are not associative for division, ये हमारा सही है। पहले भी हमने क्वेश्चन किया है कि रेशनल नंबर जो है वो किसके लिए एसोसिएटिव नहीं है, वहाँ पर हमने देखा था कि ये डिवीजन के लिए नहीं थे। तो दो क्वेश्चन हमारे इस तरीके से घुमा के पूछे गए हैं, ऐसे आपसे पेपर में भी घुमा फिरा के पूछे जा सकते हैं बेटा। Next question, the additive identity for rational numbers is. Rational numbers के लिए एडिटिव आइडेंटिटी, एडिटिव आइडेंटिटी बोलते हैं कि जिसको जोड़ा जाए उसके बाद भी जो रेशनल नंबर है वो सेम रहे, उसमें ना कुछ बढ़े ना कुछ घटे, सेम रह जाए वो। तो वन जोड़ेंगे तो वन बढ़ जाएगा, माइनस वन करेंगे तो माइनस हो जाएगा एक। अगर आप जीरो ऐड करेंगे तो वो सेम रहेगा, ना उसमें कुछ बढ़ेगा ना कुछ घटेगा। इसलिए किसी भी रेशनल नंबर की जो एडिटिव आइडेंटिटी है वो जीरो है बेटा, इसलिए ऑप्शन हमारा सी करेक्ट होगा। Next question, the additive inverse of seven one one is. Seven one one का एडिटिव इनवर्स क्या है? ये गलती से माइनस वन वन सेवन हो गया है बेटा। सेवन वन वन का एडिटिव इनवर्स जो होगा वो माइनस सेवन वन वन होगा। ये यहाँ पर ऑप्शन नहीं दिया गया है, आप ध्यान रखिएगा इसमें। यहाँ पर हमारा माइनस सेवन वन वन हो जाएगा, क्योंकि एडिटिव इनवर्स बोलते हैं कि जिसको जोड़ने पर वो नंबर जीरो हो जाए। एक क्वेश्चन हमने ऐसा पहले भी किया था ए अपॉन बी की फॉर्म वाला, उसी तरीके से है सेवन वन वन का जो है सेवन हंड्रेड इलेवन का additive inverse minus seven one one होगा बेटे।
Next, the multiplicative inverse of minus thirty five is, multiplicative inverse बोलते हैं बेटा आइडेंटिटी में और इनवर्स में कंफ्यूज मत होना। आइडेंटिटी का मतलब होता है मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, यानी कि नंबर सेम रहे, और मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स का मतलब होता है कि वो नंबर वन हो जाए मल्टीप्लाई करने पर। तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स जो है माइनस थर्टी फाइव का क्या होगा, माइनस थर्टी फाइव में माइनस थर्टी फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन तो नहीं आएगा। माइनस थर्टी फाइव में अगर हम माइनस फिफ्टी थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो भी नहीं आएगा। माइनस थर्टी फाइव में हम फिफ्टी थ्री को अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो भी हमारा वन नहीं आएगा। माइनस थर्टी फाइव में अगर हम minus one oblique thirty five को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा ये वन हो जाएगा। आप देखिए minus thirty five multiply minus one oblique thirty five, thirty five से थर्टी फाइव कट जाएगा, माइनस से माइनस कट जाएगा, ये हमारे पास बचेगा वन, जो कि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होगा माइनस थर्टी फाइव का बेटा। Next question, the negative of a rational number is called is, किसी भी रेशनल नंबर का जो नेगेटिव होता है उसे क्या कहते हैं? ये आपके लिए क्वेश्चन छोड़ा हुआ है बेटा, इसमें ऑप्शंस नहीं मैंने दिए। Negative of a rational number उसको क्या कहते हैं? किसी भी नेगेटिव जो रेशनल नंबर होता है उसका जो नेगेटिव होता है उसको एडिटिव इनवर्स बोलते हैं बेटा, क्योंकि जो पॉजिटिव नंबर है उसको जब आप नेगेटिव से ऐड करेंगे तो वो हमारा जीरो हो जाएगा, इसलिए जो negative of a rational number होता है वो उसको हम उसका एडिटिव आइडेंटिटी कहते हैं बेटा, additive identity. Next question, which of the following statements is true? इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है? Natural numbers are closed under division, natural numbers division में क्लोज नहीं होते हैं। Whole numbers are not closed under division नहीं होते हैं। Close whole numbers are not close under division नहीं होते हैं, ये बिल्कुल सही है। आगे भी देख लेते हैं। Integers are close under division नहीं होते हैं ये। Rational numbers are close under division, rational numbers भी डिवीजन में क्लोज नहीं होते हैं, यानी कि हमारा जो स्टेटमेंट है whole numbers are not closed under division, यानी कि ऑप्शन बी हमारा करेक्ट है। तो इसमें आप टिक लगा देंगे, यानी कि whole numbers are not closed under division. Next question, the rational number that does not have a reciprocal is, हमने पहले भी चर्चा की है अभी इसी वीडियो में कि जो वन है, वन का रेसिप्रोकल वन हो जाएगा, माइनस वन का माइनस वन हो जाएगा, ट्वेल्व का वन ओब्लिक ट्वेल्व हो जाएगा। लेकिन जो जीरो है इसको अगर हम रेसिप्रोकल निकालेंगे तो ये वन ओब्लिक जीरो हो जाएगा और वो हम डिफाइन नहीं कर सकते, इसलिए the rational number that doesn't have a reciprocal is वो हमारा जीरो हो जाएगा क्योंकि इसका रेसिप्रोकल नहीं होता है। Next question, which of the following type of numbers are closed under any only multiplication? इनमें से कौन से नंबर हैं जो कि सिर्फ मल्टीप्लिकेशन में क्लोज्ड होते हैं? ये हमने पहले टेबल भी की थी बेटा, मैंने आपको टेबल दिखाई थी क्लोजर प्रॉपर्टी की। इसमें आप देखिए जो मल्टीप्लिकेशन में हमारे जो होते हैं क्लोज होते हैं, मल्टीप्लिकेशन में हमारे होल नंबर जो होते हैं वो उनमें क्लोजर प्रॉपर्टी हमारी लगती है, ये आपको ध्यान रखना है। तो मल्टीप्लिकेशन जो हम करेंगे तो हमारा वो क्लोजर प्रॉपर्टी लगेगी। ठीक है बेटे, किसमें? होल नंबर्स में, यानी कि हमारा सी ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पर। Next question, simplify one one two plus one one four plus one one eight plus one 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 six, इनको अगर आप ऐड करेंगे तो क्या आएगा? यहाँ पर बेटा बॉडमास वाले आपके क्वेश्चन भी आ सकते हैं, प्लस माइनस डिवीजन मल्टीप्लाई कुछ भी लगा सकते हैं। मैंने आपके लिए कि सिंपल, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन रखा है, इस तरह का आसान सा क्वेश्चन भी आ सकता है। इसमें आप ऐड करेंगे और ऐड करने के बाद आपका क्या आंसर आ रहा है वो आप लगा लेंगे, या फिर आपका जो देखिए आपको देखने से ही पता चल रहा होगा इसमें क्या आंसर आ सकता है, क्योंकि one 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 six, one thousand one hundred sixteen में आपको वन हंड्रेड एटीन ऐड करना है, वन फोर्टीन ऐड करना है, वन वन टू ऐड करना है, यानी कि जब एक, एक नंबर आपका वन थाउजेंड से ऊपर हो गया तो आपका four hundred forty two, four forty four तो नहीं हो सकता, और साथ में ट्वेल्व थाउजेंड तक जा ही नहीं रहा, यानी कि हमारा आंसर जो होगा वो फोर्टीन सिक्सटी होगा यहाँ पर। तो आप लोग इसमें ऑप्शन सी करेक्ट करेंगे। हालांकि इस तरह के क्वेश्चन आपसे बॉडमास के पूछे जा सकते हैं, ब्रैकेट लगा हो सकता है, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवीजन कोई भी आपका इसमें जो है साइन लगा हो सकता है। मैंने आपके लिए बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन लिया है, लेकिन ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, इसलिए थोड़ी सी आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा लिख करके। Next question, the sum of the rational numbers minus eight oblique nineteen and minus four oblique fifty seven is. इस तरह के क्वेश्चन आप कैसे करेंगे? जो डिनोमिनेटर्स हैं उनका आप एलसीएम लेंगे, उसके बाद जो डिनोमिनेटर है आपका उनका जो एलसीएम आया उससे डिनोमिनेटर को आप डिवाइड करेंगे, जो कुछ आएगा उससे आप न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई करेंगे और लिख देंगे। सेम ऐसे ही दूसरी साइड करेंगे, फिर क्योंकि दोनों में साइन माइनस माइनस है इसलिए वो माइनस माइनस के जो है वो प्लस करके माइनस का साइन लग जाएगा। और इस तरीके से आपका जो आया, इसमें जो आपका जो न्यूमरेटर, इसमें जो डिनोमिनेटर आ रहा है वो आपका जो एलसीएम आएगा वो फिफ्टी सेवन आएगा बेटे। जब आपका फिफ्टी सेवन आपका एलसीएम आएगा, नाइनटीन से आपने उसको जब डिवाइड किया थ्री आया, थ्री एट या ट्वेंटी फोर हो गया, और इधर आपका फिफ्टी सेवन है तो इधर आपका ये सेम यही रहेगा, फोर ही रहेगा, यानी कि फोर रहेगा यहाँ पर आपका। तो ये minus twenty eight oblique fifty seven आपका आंसर आएगा। इस तरह के क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जा सकते हैं। रेशनल नंबर्स के प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवीजन के क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं। जैसे मैंने पहले क्वेश्चन में आपको बताया था, सेम ऐसे ही इसमें भी है, आपसे किसी भी तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो इनकी आप प्रैक्टिस करते रहिए। Next, the reciprocal of a negative rational number. एक रेसिप्रोकल जो है नेगेटिव रेशनल नंबर का, उसमें क्या होता है, वो is a positive rational number, is a negative rational number, can be either a positive और अ नेगेटिव रेशनल नंबर और डज नॉट एग्जिस्ट। किसी भी नेगेटिव रेशनल नंबर का जब आप रेसिप्रोकल निकालेंगे तो वो एक नेगेटिव रेशनल नंबर ही आएगा, वो पॉजिटिव नहीं होगा, ना ही ऐसा हो सकता है कि वो पॉजिटिव या नेगेटिव हो सकता है, और ये भी नहीं होगा कि वो एग्जिस्ट ही ना करता हो। सिर्फ जीरो एक ऐसा रेशनल नंबर है जिसका कि रेसिप्रोकल एग्जिस्ट नहीं करता है, लेकिन जीरो जो है वो कोई नेगेटिव नंबर नहीं है, इसलिए सिर्फ जो हमारे रेसिप्रोकल है किसी नेगेटिव रेशनल नंबर का वो नेगेटिव रेशनल नंबर ही आएगा, इसलिए ऑप्शन बी हमारा करेक्ट है। Next question, the product of two numbers is minus twenty oblique nine.
If one of the numbers is four find the other. यहाँ पर आपको मल्टीप्लाई करके देखना पड़ेगा इनको। यहाँ पर आप डिवाइड करके देख लीजिए, दो नंबर्स हैं, उनको मल्टीप्लाई करने पर माइनस ट्वेंटी ओब्लिक नाइन और जो है प्रोडक्ट आ रहा है, यानी कि मल्टीप्लाई करने पर इन दोनों को ये आ रहा है, उसमें से एक आपका फोर है। फोर से आपने मल्टीप्लाई किया तो माइनस ट्वेंटी ओब्लिक नाइन हो गया। फोर से अगर हम इनमें सबको आप देख लीजिए एक एक करके, फोर से आप डिवाइड कर लीजिए इसको ट्वेंटी ओब्लिक नाइन को, तो जब आप इसको डिवाइड करें तो minus twenty oblique nine multiply one oblique four हो जाएगा, फोर से आपका ट्वेंटी कट जाएगा तो ये माइनस फाइव आ जाएगा, नीचे नाइन का नाइन बना रहेगा, यानी कि हमारा जो आंसर आएगा इसमें माइनस फाइव ओब्लिक नाइन आएगा, यानी कि हमारा ऑप्शन ए करेक्ट है बेटे। Next, which of the following forms a pair of equivalent rational number. Equivalent rational numbers यानी कि जो काट करके आपने न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को सेम नंबर से काट करके उनको दोनों को इक्वल कर सकते हैं, ऐसे दोनों के दोनों कौन से हैं equivalent? Twenty four oblique forty, thirty five oblique fifty या minus twenty five oblique thirty five, fifty five oblique minus seventy seven, minus eight and oblique fifteen, minus twenty four oblique forty eight, nine oblique seventy two, minus three oblique twenty one. यहाँ पर देखिए ट्वेंटी फोर ओब्लिक फोर्टी को आप जब डिवाइड करेंगे तो ये आपका ट्वेल्व ओब्लिक ट्वेंटी हो गया। ट्वेल्व ओब्लिक ट्वेंटी को फिर से आपने किया तो इसे आप सीधा सीधा फोर से कर दीजिए तो आपका ये हो जाएगा सिक्स ओब्लिक टेन, उसको दोबारा से करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा थ्री ओब्लिक फाइव। इधर थ्री ओब्लिक फाइव आ गया यहाँ पर हमारा। थर्टी फाइव ओब्लिक फिफ्टी को अगर हम करते हैं तो फाइव ओब्लिक टेन यानी कि नहीं सेवन ओब्लिक टेन आ गया, यानी कि थ्री ओब्लिक फाइव और सेवन ओब्लिक टेन हमारे ये इक्वलेंट नहीं हुए। नेक्स्ट में minus twenty five oblique thirty five, इसको अगर हम करते हैं तो फाइव से करते हैं तो फाइव ओब्लिक सेवन आ गया। Fifty five minus seventy seven को करते हैं तो फाइव ओब्लिक सेवन आ गया। दोनों जगह माइनस का साइन है, एक जगह ऊपर है एक नीचे है, लेकिन ये नेगेटिव ही रहेंगे दोनों के दोनों, ये हमारे इक्वलेंट बन रही हैं। लेकिन एक बार फिर भी हम आगे के भी कर लेते हैं एक बार। माइनस एट ओब्लिक फिफ्टीन इसको हम और डिवाइड नहीं कर सकते, minus twenty four oblique forty eight को अगर हम डिवाइड करते हैं फोर से तो हमारा ये एट से हो जाएगा। एट से करने पर थ्री ओब्लिक सिक्स, जो थ्री ओब्लिक सिक्स आता है, ये वन ओब्लिक टू हो जाएगा। वन ओब्लिक टू हो जाएगा, वो माइनस एट ओब्लिक फिफ्टीन के बराबर नहीं होता है। इस तरह से नाइन ओब्लिक सेवेंटी टू को अगर करते हैं तो ये हमारा वन ओब्लिक एट हो गया, लेकिन थ्री ओब्लिक ट्वेंटी वन को करते हैं वन ओब्लिक सेवन हो गया, माइनस वन ओब्लिक सेवन हो गया। यानी कि हमारा सिर्फ ऑप्शन बी है जो कि इक्वलेंट रेशनल नंबर्स हैं, दोनों जगह पर हमारा जो है माइनस फाइव ओब्लिक सेवन आ रहा है, यानी कि हमारा ऑप्शन बी करेक्ट होगा यहाँ पर। Next question, which of the following rational numbers is in the standard form. Standard form बोलते हैं जिसको हम किसी और से काट के छोटा नहीं कर सकते बेटे। Minus nine oblique twenty eight, दोनों के दोनों सेम नंबर से नहीं कट रहे हैं। Minus twenty six oblique seventy eight, देखिए टू से कर सकते हैं दोनों के दोनों। माइनस फोर्टीन ओब्लिक सिक्सटीन, ये भी टू से कर सकता है। Forty eight oblique minus ninety six, ये आपका नेगेटिव जो माइनस का साइन है ये नीचे आ गया और वैसे भी ये टू से कट सकता है, यानी कि ये सबके सब नहीं है, केवल minus nine oblique twenty eight जो है ये हमारा स्टैंडर्ड फॉर्म है, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट होगा हमारा।
Next question, which of the rational numbers minus four oblique nine, five oblique minus twelve, seven oblique minus eighteen, two oblique minus three is the greatest? इनमें से कौन सा सबसे बड़ा है? तो बेटा देखिए नाइन, ट्वेल्व, एटीन और थ्री का जब आप एलसीएम लेंगे तो आपका क्या आएगा, यहाँ पर आपका थर्टी सिक्स आपका एलसीएम आ जाएगा। जब थर्टी सिक्स एलसीएम आ जाएगा तो थर्टी सिक्स से आपने फोर को किया तो फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, ट्वेल्व को किया तो थ्री फिफ्थ जा फिफ्टीन, और एटीन से किया तो, अ, टू सेवन जा फोर्टीन, और थ्री से किया तो आपका आ गया थर्टी सिक्स से ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर। यानी कि मेरे हिसाब से टू ओब्लिक माइनस थ्री जो है ये स्मॉलेस्ट हो गया आपका, क्योंकि माइनस का साइन है। माइनस के साइन में जो होते हैं वो सबसे छोटा वाला जो होता है वो सबसे बड़ा हो जाता है, और जो सबसे बड़ा वाला होता है वो सबसे छोटा हो जाता है। तो इसे आप कैलकुलेट करके देखिए बेटा, और उसके बाद जो रेशनल नंबर्स में सबसे बड़ा है उसको आपने बताना है। यहाँ पर साइन का जरूर आपने ध्यान रखना है कि साइन आपका जिसमें आए, तो इस हिसाब से सबसे छोटा आपका जो है टू ओब्लिक माइनस थ्री हो जाता है, और सबसे बड़ा कौन सा निकलेगा वो आप निकाल के देखिए बेटे। Next question, how many rational numbers are there between one and thousand? One और थाउजेंड के बीच में कितने रेशनल नंबर्स हैं? कितने भी हो सकते हैं बेटा, क्योंकि वन एंड टू के बीच में भी इन इन्फिनाइट जो है रेशनल नंबर्स होते हैं, तो वन एंड थाउजेंड के बीच में भी इन्फाइनाइट ही रहेंगे, आप इनको काउंट नहीं कर सकते। Next, which of the following is not a rational number? बेटा टू रेशनल नंबर है, जीरो भी रेशनल नंबर है, पाई जो है पाई हमारा इरेशनल नंबर कहलाता है, क्योंकि ये हमारा ना तो सेटिस्फाई होता है और ना ही इसमें जो रिमाइंडर आता है वो रिपीटेड आता है, कोई सीरीज नहीं बनती है, इसलिए पाई को हम लोग इरेशनल नंबर कहते हैं, पाई को रेशनल नंबर नहीं माना जाता है, जिसकी वैल्यू होती है ट्वेंटी टू ओब्लिक सेवन। तो ऑप्शन हमारा सी करेक्ट होगा। Next question, find multiplicative inverse of minus two oblique five. Minus two oblique five का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स ऐसा नंबर जिससे मल्टीप्लाई करने पर माइनस टू ओब्लिक फाइव जो है ये वन बन जाए, तो वो माइनस फाइव ओब्लिक टू होगा, क्योंकि जब हम माइनस टू ओब्लिक फाइव को माइनस फाइव ओब्लिक टू से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो टू से टू कट जाएगा नीचे वाला, और फाइव से फाइव कट जाएगा या और माइनस से माइनस कट जाएगा, वन बचेगा। इसलिए हमारा जो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होगा माइनस टू ओब्लिक फाइव का वो माइनस फाइव ओब्लिक टू होगा, यानी कि ऑप्शन बी हमारा करेक्ट होगा। Next question, write zero point one three in the form of P oblique Q. Zero point one three को पी ओब्लिक क्यू की फॉर्म में लिखना है, तो देखिए आपका जीरो पॉइंट वन थ्री जो है ये ओब्लिक वन तो है ही, और जब आप डेसिमल हटाएंगे दो जीरो पहले, दो, अ, पॉइंट पहले का, तो दो जीरो लग जाएंगे, यानी कि थर्टीन ओब्लिक हंड्रेड हो जाएगा। इस तरह से आपका कोई भी क्वेश्चन बेटा पूछा जा सकता है, ठीक है। Next question, which of the following rational numbers does not lie between three oblique five and four oblique five? इन दोनों के बीच में कौन सा नंबर इनमें से नहीं आता है? तो बेटा देखिए इसमें हमारा नाइनटीन ओब्लिक थर्टी ऑप्शन दिया हुआ है, two oblique three, seven oblique ten, sixteen oblique thirty. तो आप इन सबको साथ में लिखेंगे, थ्री ओब्लिक फाइव लिखेंगे और फोर ओब्लिक फाइव लिखेंगे, nineteen oblique thirty, two oblique three, seven oblique ten, sixteen oblique thirty, इन सबको लिख करके आप सबका एलसीएम निकाल लेंगे। सबका एक साथ जब आप एलसीएम निकालेंगे थर्टी फाइव, थ्री, टेन, इन सब का जो एलसीएम आएगा वो थर्टी आ जाएगा। तो थर्टी एलसीएम निकाल करके आप इनको जैसे ऐड करते हैं या बड़ा छोटा निकालते हैं उस तरीके से कर लेंगे। तो जो सारे के सारे जो छोटे नंबर होंगे या बड़े नंबर होंगे वो इनके बीच में नहीं आएँगे, और जो इनके बीच के नंबर होंगे वो आप देख लेंगे, इनमें से कोई एक नंबर ऐसा होगा जो इनके बीच में नहीं आता होगा। तो थ्री ओब्लिक फाइव को अगर हम कहते हैं थर्टी से तो सिक्स एटीन आ जाता है, और फाइव से कहते हैं तो फोर फाइव सिक्स जा ट्वेंटी फोर हो जाता है। यानी कि फाइव से क्या सिक्स एटीन और ट्वेंटी फोर के बीच में कौन सा नहीं आ रहा है वो हमें उस टाइम पर निकालना होगा बेटे। एटीन ओब्लिक थर्टी और ट्वेंटी फोर ओब्लिक थर्टी के बीच में कौन सा नहीं आ रहा है वो हमें निकालना होगा। आप निकाल करके इसका आंसर चेक कर लेंगे। Next question, which of the following is not an irrational number. इनमें से कौन सा इरेशनल नंबर नहीं है जिसको हम पूरी तरह से रूट जिसका नहीं हटा सकते हैं या जिसको हम पूरा का पूरा मतलब पी अपॉन क्यू की फॉर्म में नहीं ला सकते हैं। अंडर रूट टू आ सकता है, अंडर रूट थ्री नहीं, अंडर रूट टू नहीं आ सकता, अंडर रूट थ्री भी नहीं आ सकता है, और पाई तो आ ही नहीं सकता, हमने पहले भी किया था। तो अंडर रूट टू फोर जो है इसको हम जब करेंगे तो ये इसका जब हम निकाल लेंगे तो टू मल्टीप्लाई टू यानी कि हमारा सिंपल टू बन जाएगा ये, इसलिए ये इरेशनल नंबर नहीं है। ये अंडर रूट फोर जो है ये हमारा रेशनल नंबर है, तो ऑप्शन हमारा सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर हमारे क्वेश्चंस खत्म हो जाते हैं बेटा। इतने ही क्वेश्चंस मैंने आज के लिए आपके लिए थे, तो इनकी आप रिवीजन कर लीजिए अच्छी तरह से। इस तरह के और क्वेश्चन ढूंढ के रिवीजन कर लीजिए, साथ में रेशनल नंबर्स का जो आपका जो चैप्टर है उसको अच्छी तरह से पढ़ लीजिए। इसमें से आपके तीन से चार क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाएँगे, ज़्यादा भी पूछे जा सकते हैं लेकिन तीन से चार क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाएँगे, इसलिए अच्छे से तैयारी कीजिए। All the best to all of you, have a great day ahead बेटा।